मैं आपके इसी बयान पर आ रहा हूँ जिस पर आप आजकल काफी विवाद हो रहा है। आप धर्म संकट में फंस गए थे क्या जब आप लखनऊ गए थे अपनी पत्नी पूनम सिन्हा के नॉमिनेशन में रोड शो में? क्योंकि आपकी पार्टी के लखनऊ के उम्मीदवार आचार्य Pramod Krishnam नाराज हो गए। उन्होंने कहा मेरी पार्टी के नेता हैं और मेरी विरोधी समाजवादी पार्टी की प्रत्याशी के लिए प्रचार करने आ गए।
वैसे तो मैं उनकी भावना की कदर करता हूँ, मैं व्यक्तिगत तौर पे बहुत अच्छी तरह से नहीं जानता हूँ, पर कुछ हद तक उनको विद्वान मानता हूँ। विद्वान मानने के बावजूद उन्हें ये समझना चाहिए था या उनको बताना चाहिए था या उनको पता होना चाहिए था कि परिवार के लिए भी आपका धर्म बहुत महत्वपूर्ण होता है। अंग्रेजी में कहते हैं चैरिटी बिगिंस एट होम। घर आपका मजबूत होगा।
आपने ट्वीट भी किया था ना, ये आपने कहा था to support my wife is my duty as a husband.
पति धर्म का पालन करना आजकल कम लोग करते हैं, मैं, मैं कर रहा हूं और, और दमखम के साथ कर रहा हूं और डंके, डंके की चोट पे कर रहा हूं और आगे जाके करूंगा भी, इसलिए उसमें दो राय नहीं।
और वही पूछ रहे हैं वो क्या पर वो कह रहे हैं
बात यह है उनको बताना चाहिए था, शायद इससे कुछ लोगों की अगर गलतफहमी है तो दूर हो जाती। और वो ये कि सारी चीजें जो हुई हैं लखनऊ में, इसके सारा हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी को, प्रियंका जी को, तमाम लोगों को इस बात की पूरी जानकारी है और तमाम लोगों की सहमति है। ये हो सकता है एक पार्ट ऑफ स्ट्रेटजी, स्ट्रेटजी, स्ट्रेटजी भी दिखता हो लोगों को। स्ट्रेटजी इसलिए दिखता है कि अंतोगत्वा लक्ष्य क्या है हमारा। लक्ष्य जब चुनाव में आते हैं तो आप चाहते हैं कि नई, नई सरकार बने, नया नेतृत्व आए, जिनके खिलाफ लोग अन्याय की बातें करें वो जाएं, one man show and two man army अब आगे बढ़ें, नए को आने दें। तो जब चाहते हैं कि सत्ता परिवर्तन और सत्ता परिवर्तन के साथ साथ व्यवस्था परिवर्तन हो, सही मायनों में एक ऐसी सरकार बने जो जनता के द्वारा चुनी गई हो, जनता के लिए हो, जनता के वास्ते हो, तो उसमें अगर मैं और मेरी पत्नी श्रीमती पूनम सिन्हा भाग ले रही हैं, भले अलग-अलग रास्तों से, लेकिन मंजिल तो एक ही है कि देश की गरिमा लाना, देश का विकास होना, देश में अन्याय की समाप्ति होना।
वो आचार्य Pramod Krishnam, मैं बस एक सवाल और इस पे पूछ रहा हूं। वो ये कह रहे हैं कि आपने पत्नी धर्म निभा लिया, अब पार्टी धर्म निभाइए और लखनऊ आके मेरे लिए प्रचार करिए।
तो पार्टी धर्म तो निभा ही रहा हूं। पटना में क्या कर रहा हूं मैं? पार्टी धर्म तो हमारे सारे कांग्रेस के मित्रों से, कांग्रेस के परिवार से पूछ लीजिए। मैं यहाँ पार्टी धर्म निभा रहा हूँ, वहाँ पत्नी धर्म निभा रहा हूँ। ये महज एक संयोग है कि मैं इस वक्त आपके सामने बैठा हुआ हूँ, लेकिन इससे मैं देश के प्रति समर्पित हूँ। और मेरा एक चीज़ और भी मानना है कि व्यक्ति से बड़ा पार्टी होता है और पार्टी से बड़ा देश होता है। जो काम मैं देश हित में कर रहा हूं या जो काम हमारे लोग मिलकर देश हित में कर रहे हैं, मैं और मेरी पत्नी श्रीमती पूनम सिन्हा, मैं समझता हूं उसकी प्रशंसा होनी चाहिए, सराहना होनी चाहिए।
बिल्कुल ठीक है। अच्छा, लखनऊ में कैसी फाइट आप देख रहे हैं? पूनम सिन्हा हरा देंगी राजनाथ सिंह को?
देखिए, ये, ये कहना इसमें अहंकार की बू आ जाएगी, इसमें गरूर दिखेगा, जैसे हमारे one man show and two man army में हमेशा अहंकार और गरूर दिखता है, ये वो नहीं है।
कैसा मुकाबला आप देख रहे हैं वहां?
मुकाबला बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ही रोचक है। आपको बता दूं, और News 24 अपनी, अपने लोग ही हैं आप लोग, कि सबसे पहले मुझे ही निमंत्रण आया था वहाँ से, मुझे ही कहा गया था कि वहाँ से लड़ें, चाहे लखनऊ से आप समाजवादी और आपके मित्र हमारे और मायावती जी की तरफ से बहुत जोर था कि मैं लड़ूं, लेकिन मैंने कह दिया था, आपको याद होगा कि सिचुएशन कुछ भी हो, लोकेशन वही होगा, पटना, पटना और पटना साहब, मैंने तो कह दिया। तो मैं जब वचनबद्ध था अपने लोगों के लिए, अपने पटना के जनता जनार्दन के लिए, अपने तमाम बृहद परिवार के लिए, सबके लिए, तो मैंने कहा मेरा आना शायद संभव नहीं होगा। तब उन्होंने कहा कि क्यों नहीं आपकी पत्नी, जिनकी छवि भी अच्छी है, जिनके खिलाफ कहने को कुछ पर्सनल है भी नहीं, सोशल और पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी नहीं है, आपके इलेक्शंस में उनका बहुत योगदान रहा है, उनको आप कहें। तो बहुत सारी बात उनसे कह के, बात करके, मना के, समझा के हमने कहा ठीक है, अब ये सामने आएंगे भारत के गृह मंत्री के खिलाफ रामायण की गृह मंत्री लड़ेंगे। तो दो गृह मंत्री का वहां पे ये है, जनता जो फैसला करेगी वो सर आंखों पे होगा, लेकिन है बहुत ही रोचक, बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही जबरदस्त।
ओके, और, और पटना साहब का
यानी आपकी जुबान में कह सकते हैं कांटे की टक्कर है।
हाँ। <laughs> और पटना साहब का मुकाबला कैसा है इस बार? क्योंकि इस बार उसी सीट से आप बीजेपी नहीं कांग्रेस के टिकट पर चुनावी मैदान में हैं और बीजेपी से रविशंकर प्रसाद।
देखिए, उसको छोड़ के कांग्रेस पार्टी से लड़ें, कांग्रेस पार्टी पहले ये तो मानेंगे ना आप कि नेशनल पार्टी है, सही मायनों में देश की सबसे पुरानी और सबसे शानदार पार्टी है। अभी हमने शुरू में कहा कि ये ग्रैंड ओल्ड पार्टी है, पार्टी जितने बड़े-बड़े देशभक्तों की पार्टी है। तो अगर ये इनके साथ चुनाव लड़ रहा हूं तो उसके साथ-साथ ये लोग तो साथ इनका रहेगा ही। हमें लगता है कि जनता जनार्दन पटना के ने, लोगों ने बहुत साथ दिया है। पिछली बार भी तरह-तरह के कुप्रचार करवाए गए मेरे खिलाफ, उसके बावजूद पूरे देश में एक रिकॉर्ड मार्जिन से जीता है यहाँ पे पटना के लोगों के आशीर्वाद से। तो बिहार परिवार पे मुझे बहुत भरोसा है, जनता जनार्दन पे बहुत मुझे विश्वास है। और फिर जो फैसला करेगी मैं नहीं बोल सकता। हमारे से यहाँ से उम्मीदवार हैं रविशंकर प्रसाद जी, हमारे मित्र हैं, हमारे फैमिली फ्रेंड हैं और बहुत अच्छे इंसान हैं। मैं उनकी कदर करता हूँ, उनके परिवार की भी बहुत कदर करता हूँ। और चुनाव लड़ने का फिर सबको अधिकार है, लोकतंत्र है, जनता जो फैसला करेगी सर आंखों पे।
बिल्कुल ठीक है, हाँ, और, और, और सब पूरी ताकत लगाते हैं। तो क्या सोनाक्षी सिन्हा आपकी बेटी आपके लिए या पूनम सिन्हा के लिए प्रचार करने आएंगी?
देखिए, फिलहाल जो प्रचार में साथ दे रहे हैं हमारे दो जुड़वा बेटे हैं, लव और कुश, तो कुछ तो माँ के साथ हैं वहाँ पे लखनऊ में, लव हमारे साथ हैं यहाँ पे पटना में आए हुए हैं, अभी यहाँ आए हैं कि पता नहीं हैं यहाँ पटना।
कहाँ है क्या लव है यहाँ पर?
नहीं नहीं, वो गए काम कुछ मेरे काम को जिसके लिए आपने टाइम लिया उस पर वो, उस टाइम पे वो काम पूरा करने गए हैं।
नहीं, यहाँ नहीं है शायद। हाँ ओके,
लेकिन जहाँ तक सोनाक्षी का सवाल है, अगर आपको याद हो पिछले चुनाव में जहाँ इतना शानदार बेहतरीन प्रदर्शन हुआ हमारे कार्यकर्ताओं का और पटना के लोगों का, उसमें हमने किसी को नहीं बुलाया था। और तो और मैं आभारी हूं प्रधानमंत्री का, उन्होंने मुझसे पूछा था मैं पटना आऊं क्या आपके लिए, हमें तारीख भी याद है जिस तारीख को पूछा था उन्होंने, 10 अप्रैल को कहा कि मैं आऊं, क्योंकि मेरे पिताजी की पुण्यतिथि थी, तो उन्होंने उस पर संवेदना व्यक्त की और कहा कि मैं पटना आऊं कि हमने कहा नहीं आप अच्छा काम कर रहे हैं, जहां कर रहे हैं कीजिए ना आप, <coughs> आप अरुण जेटली के लिए कर रहे हैं और लोगों के लिए कर रहे हैं, पूरे देश में कर रहे हैं, वो कीजिए, वो भी हमारे मित्र हैं, आपकी ज़रूरत होगी तो हम बुला लेंगे आपको। लेकिन ना प्राइम मिनिस्टर, ना राजनाथ सिंह जी हमारे दोस्त, ना ही सुषमा स्वराज, किसी को हमने आमंत्रित नहीं किया अपने चुनाव में। इतना विश्वास रहा मुझे अपने पटना की जनता जनार्दन पे कि और तो और मैंने अपनी बेटी सोनाक्षी सिन्हा को भी नहीं बुलाया था, इसलिए कि मेरे सबसे बड़ा सुपरस्टार जो है वो पटना की जनता है। ये है हमारे सुपर।
क्या बात है, क्या बात है, जोरदार तालियां। कलाकार से अब पक्के राजनेता बन चुके हैं शत्रुघ्न Shatrughan sinha, और हर पल हर कदम पर एक एक उदाहरण इस तरह का दे देते।